जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल में। और हम यहाँ पे बात कर रहे हैं राधा वल्लभ संप्रदाय की। इससे पहले दोस्तों हमने बात की थी सखी संप्रदाय और गौड़ीय संप्रदाय के बारे में। तो दोस्तों अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं, वहां पे UGC NET JRF और tgtpgt जून 2022 के नाम से एक प्लेलिस्ट है, आप उस प्लेलिस्ट में जाकर इन वीडियोस को देख सकते हैं। यहाँ पे हम UGC NET JRF, tgtpgt और जितनी भी शिक्षक पात्रता परीक्षाएं होती हैं उनसे संबंधित वीडियोस यहाँ पे हम बनाते हैं, टॉपिक वाइज टॉपिक और सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं राधा वल्लभ संप्रदाय अपने आज के टॉपिक की। इसका प्रवर्तन सन 1534 ईस्वी में आचार्य हित हरिवंश गोस्वामी ने वृंदावन में किया था। कुछ विद्वान इसे ब्रह्म संप्रदाय या माधव संप्रदाय के अंतर्गत मानते हैं। इसमें कृष्ण का नहीं राधा का स्थान प्रमुख होता है। कृष्ण अनुसंगिक रूप में वर्णित है, परंतु कृष्ण के भीतर सभी शक्तियों का समाहार है। कृष्ण ही रसिक किशोर के रूप में एकमात्र नित्य बिहारी पुरुष हैं। राधा उनकी परा प्रकृति है जो चित्त उचित विशिष्ट आह्लादिनी निज शक्ति रूपा है। नित्य विहार के चार विधायक तत्व हैं: कृष्ण, राधा, सहचरी व वृंदावन। राधा व कृष्ण नित्य बिहारी हैं व जीवात्मा सखी भाव से उनके दर्शन में परम सुख पाती है। इस संप्रदाय में नित्य मिलन व विरह दोनों का समाहार है। हित चौरासी हित हरिवंश इस संप्रदाय का मूल ग्रंथ है। इसमें प्रेम के तत्सुखी भाव को सफलतापूर्वक स्थान दिया है। इसमें प्रेम को ही भक्ति व संप्रदाय का मूल आधार माना है। कर्मकांड विहीन इस संप्रदाय में मुक्ति की कोई कामना नहीं है। उपासना का आधार रस है। राधा स्वयं आनंद रूपा नित्य है, इसलिए इस उपासना को रसोपासना कहा जाता है। कृष्ण का वृंदावन विहारी मधुरा मथुरावासी द्वारकावासी के रूप में वर्णन मिलता है। कृष्ण का उपास्य नाम राधा वल्लभ है। इसमें गद्दी सेवा की व्यवस्था है। राधा वल्लभ संप्रदाय के प्रमुख कवि हैं हित हरिवंश। हित हरिवंश समय है पंद्रह सौ दो सौ लेकर के पंद्रह पंद्रह सौ दो से लेकर के पंद्रह सौ बावन ईस्वी तक का। इनका विवाह रुक्मणी देवी से हुआ था। 1533 ईस्वी में ये वृंदावन आए थे और गुरु रूप में श्री राधा जी को स्वीकार किया था। हरिराम व्यास जी ने इनकी मृत्यु पर बहुत विह्वल करने वाले पद लिखे हैं। बड़ो अभाग्य अनन्य सभा को उठी गया ठाट सिंगार।
इनके द्वारा ब्रज के प्रचार प्रसार में बहुत सहायता मिली। अपनी रचना की मधुरता के कारण ये कृष्ण या वंशी के अवतार कहे जाते हैं। हित चौरासी पर प्रेमदास व लोकनाथ कवि ने टीका लिखी है। वृंदावन ने इनकी स्तुति व वृंदावन में हितजी की सहन सहस्र नामावली व चतुर्भुज दास ने हितजू को मंगल लिखा है। हित परमानंद जी व ब्रज जीवन दास ने इनकी जन्म बधाइयाँ लिखी हैं। इनकी ब्रज भाषा बहुत समृद्ध व प्रांजल है। इन्होंने ब्रज और संस्कृत में ही रचनाएं की हैं। इसके बाद है चतुर्भुज दास। अष्टछाप के कवि चतुर्भुज दास से भिन्न है। मिश्र चतुर्भुज दास अष्टछाप के कवि चतुर्भुज दास से भिन्न है। मिश्र बंधु रामचंद्र शुक्ल, रामकुमार वर्मा ने इन्हें एक व्यक्ति माना है। इस भ्रम का निवारण दीन दयालु गुप्त ने किया था। इसके बाद है ध्रुवदास। ध्रुवदास हित हरिवंश के शिष्य थे। इनके बावन ग्रंथ माने जाते हैं। इन्होंने राधा वल्लभ संप्रदाय का सबसे व्यापक वर्णन किया है। जटिल व दुर्बोध तत्वों को समझने के लिए इन्होंने वचनिका मतलब गद्य वार्ता का प्रयोग किया है। शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का इतिहास में सैंतीस व मिश्र बंधु विनोद में बयालीस ग्रंथों के अलावा बानी नामक स्वतंत्र ग्रंथ का उल्लेख किया है। भक्तमाल के अनुकरण पर इन्होंने भक्तनामावली लिखी है। किसने? ध्रुवदास ने। राधा वल्लभ संप्रदाय के प्रमुख कवि एवं उनकी रचनाएं। गोस्वामी हित हरिवंश इनकी रचनाएं हैं हित चौरासी, स्फुट पद, राधा सुधानिधि, यमुनाष्टक। इनके विट्ठल दास को लिखे दो गद्य पत्र भी उपलब्ध हैं। फिर है दामोदर दास सेवक जी, सेवक वाणी इनकी रचना है। हरिराम इनकी रचना है व्यासवाणी, रास पंचाध्यायी, रागमाला, नवरत्न, स्वधर्म पद्धति। इसके बाद है चतुर्भुज दास, द्वादश यश, भक्ति प्रताप यश, हितजू को मंगल और फुटकर पद। तो दोस्तों ये था राधा वल्लभ संप्रदाय के बारे में हमने देखा। अब हम देखेंगे कृष्ण भक्ति के अंतर्गत प्रमुख कवि, जिसमें हम मीराबाई के बारे में भी देखेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों आगे की वीडियो में आगे के टॉपिक के साथ। इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।